नमस्ते दोस्तों, आज मैं आपके लिए लाई हूँ सुपर टेस्टी, एकदम कुरकुरा, क्रिस्पी, बाज़ार से भी अच्छा गेहूं के आटे से बना हुआ namak pare की recipe, जिसे आप एक बार बनाएंगे और पूरे महीने स्टोर करके रखिए, ये ख़राब नहीं होता है। एकदम परफेक्ट मेजरमेंट और आसान तरीका आज आपके साथ शेयर करूँगी। तो आइए देख लेते हैं इस टेस्टी से recipe को हम कैसे बनाते हैं। तो namak pare बनाने के लिए सबसे पहले हम आटा लगाएंगे, जिसके लिए हमने लिया हुआ है यहाँ पे तीन cup गेहूं का आटा। और अगर नाप में देखेंगे तो ये सात सौ पचास ग्राम गेहूं का आटा है। तो आज हम मैदे की जगह गेहूं के आटे के namak pare बना रहे हैं, लेकिन ये namak pare इतने टेस्टी बनते हैं कि अगर जो खाएगा वो जान ही नहीं पाएगा कि इसे हमने मैदे की जगह आटे से बनाया हुआ है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे चार चम्मच के करीब सूजी। तो मैंने यहाँ पे चार चम्मच सूजी ऐड की हुई है। अब हम इसमें डालते हैं एक चम्मच भर के अजवाइन। तो अजवाइन को हमें थोड़ा सा ऐसे हथेलियों पे क्रश कर लेना है, जिससे इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। तो अब हमने अजवाइन भी ऐड कर दी है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच नमक। तो नमक कम ही रखिएगा, ज़्यादा नमक हम इसमें नहीं डालेंगे। और इन सारी चीज़ों को हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो सारी चीज़ों को हमने अच्छे से मिला लिया है। अब हम इसमें मोयन डालेंगे। तो मोयन के लिए मैंने ये छोटी कटोरी ली है ना, इससे आधा कटोरी मैंने तेल डाला है इसमें। आप मोयन के लिए घी का भी यूज कर सकते हैं, देसी घी भी डाल सकते हैं और वनस्पति घी भी डाल सकते हैं। इससे हमारे जो namak pare हैं ना, वो और भी टेस्टी बनेंगे। तो अगर नाप में देखेंगे तो मैंने अस्सी ग्राम के करीब इसमें तेल डाला हुआ है। और अब हम अच्छी तरीके से ऊपर नीचे करते हुए इन आटों को अपने मिक्स कर लेंगे। अगर आप चाहें तो मोयन को ना थोड़ा-थोड़ा करके डालिए, मतलब पूरा एक ही बार में मत डालिए, एक बार डाल के इसे मिक्स कर लीजिए। अगर आपको कम लगे फिर थोड़ा सा और ऐड कर लीजिए। इस तरीके से आप बांध के देखिएगा, अगर आसानी से ये बंध जा रहे हैं तो इसका मतलब इसमें एकदम परफेक्ट है मोयन। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते जाएंगे और इसका एक हार्ड सा आटा लगा लेंगे। तो यहाँ हम तो हमें आटे को थोड़ा सख्त ही रखना है, जैसे हम पूड़ी का आटा लगाते हैं ना, वैसे ही हमें लगाना है। तो ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, पानी को आप थोड़ा-थोड़ा करके डालिएगा, अगर एक बार में ज़्यादा डाल देंगे ना तो आटा हमारा गीला भी हो सकता है। तो फ्रेंड्स, इसके पहले हमने आटे के बिस्किट भी शेयर किए हैं। अगर आपको ये recipe चाहिए तो इसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, आप वहां से जाके देख लीजिएगा। काफ़ी टेस्टी बिस्किट बने थे वो। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आटा हमारा अच्छी तरीके से लग गया है। अब हम इसे दस मिनट के लिए रख देते हैं। तो देखिए, एक cup तेल में इतना तेल हमारा बच गया है।
तो यहाँ 10 से 15 मिनट हो गया है फ्रेंड्स। अब देखिए हम आटे को थोड़ा सा एक बार और चिकना कर लेते हैं। अब हम इसका एक छोटा सा पोर्शन लेंगे और चकले पे बड़ा सा इसे बेल लेंगे रोटी के जैसा। तो इसे बेलने में आप ये ध्यान रखिएगा कि इसे हमें पलटना भी नहीं है और इसमें सूखा आटा लगाने की ज़रूरत भी नहीं है। अगर आपको ज़रूरत लगे तो आप सूखा आटा लगा लीजिएगा। तो देखिए इसे हमने ना ज़्यादा मोटा रखा है, ना ही ज़्यादा पतला रखा है। अब हम इसे नाइफ़ लेंगे या फिर आप स्पून के पीछे साइड से भी इसे इस तरीके से कट कर सकते हैं। तो आप ना एक बार इस गेहूँ के आटे से नमक पारे बनाइएगा फ्रेंड्स, ये हेल्दी होने के साथ साथ टेस्टी भी होता है। तो इसे आप थोड़ा सा बड़ा भी रख सकते हैं, छोटा भी रख सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे इस तरीके से, जैसे आप वीडियो में देख रहे हैं ना, इस तरीके से इसे डायमंड शेप में कट कर लिया है। तो इस तरीके से आप इसे थोड़ा थाली में ना फैला फैला के रखिएगा। अगर थोड़े से थोड़े बहुत चिपक भी जाएंगे तो आटा हमारा हार्ड है ना, जब हम इसे फ्राई करेंगे तो ये खुल जाएगा। और सारे आटे को हम इसी तरीके से बेल के कट कर लेंगे।
अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर किया करिए और आपके अपने चैनल veg and spice को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए।
एक बार हमें तेल को अच्छे से गर्म कर लेना है, उसके बाद हम आँच को धीमा कर देंगे और अपने जो नमक पारे हैं ना, इसे हम इसके अंदर डाल देंगे। तो ध्यान रखिएगा, एक बार में बहुत ज़्यादा नमक पारे आप नहीं डालिएगा, नहीं तो इससे ना हमारे जो नमक पारे हैं वो फूलेंगे नहीं। तो अब हमें इसे मीडियम टू लो आंच पे फ्राई करना है। आप आंच को बहुत ज़्यादा तेज़ मत रखिएगा, नहीं तो ये आटे के नमक पारे हैं ना, तो अंदर से कच्चे भी हो सकते हैं। तो ये देखिए एक साइड से ये हो गए हैं और ऊपर से देखिए तेल में तैरने भी लगे हैं। इसका मतलब हम हमने जो नमक पारे बनाए हैं ना, वो एकदम टेस्टी बन रहे हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, दोनों साइड से हमारे नमक पारे अच्छे तरीके से हो गए हैं। इसमें अगर आपको थोड़ा सा कच्चापन भी लगे ना तो कोई बात नहीं, अभी ये गर्म है ना तो धीरे धीरे ये सिक जाएगा और एकदम अच्छा सा कलर इसमें आ जाएगा। तो देखिए कितना अच्छा कलर आया है और देखने में भी ये कितने सुंदर लग रहे हैं। कोई इसे कह नहीं सकता कि इसे हमने गेहूं के आटे से बनाया है। तो इसी तरीके से हम सारे नमक पारे अपने फ्राई कर लेंगे। तो इसकी आवाज़ से आपको पता चल रहा होगा कि इस ये कितने क्रिस्पी और करारे बने हैं। तो थोड़ा सा मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए ये कितने क्रिस्पी बने हैं। इसे आप एक बार बनाइए और पूरे महीने स्टोर करके खाइए। चाय के साथ खाइए, कहीं सफ़र में जा रहे हों तो भी आप इसे ले जा सकते हैं। आपके बच्चे हॉस्टल में रहते हैं तो भी आप इसे दे सकते हैं। बहुत ही टेस्टी और एक अच्छा स्नैक्स है ये हमारा।
I hope friends आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। वीडियो में कहीं भी कुछ भी अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर करिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं या फिर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसी और भी मज़ेदार रेसिपीज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye friends, thanks for watching my video.